नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Technical MCQ में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम ORDINANCE FACTORY के प्रीवियस ईयर का एग्जाम पेपर को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं, जो पेपर 10/9/2017 को आयोजित किया गया था। फिटर ट्रेड का यहाँ पर पेपर है हमारे पास। तो आज हम इस पेपर के सारे क्वेश्चन को आपके सामने डिस्कस करने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये दो पार्टों में वीडियो बनाई है, क्योंकि अगर फ्रेंड्स हम एक पार्ट में बनाते तो काफ़ी लंबी वीडियो हो जाती। अगर आपको इस पेपर को डाउनलोड करना है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, वहाँ जाकर सबसे पहले आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे आप ये भी पता कर लेंगे कि जो हमारे नॉन टेक के क्वेश्चन है वो किस प्रकार से आए हैं, क्योंकि हम यहाँ पर केवल और केवल टेक्निकल के क्वेश्चन पर फोकस करेंगे। फ्रेंड्स, जो ORDINANCE FACTORY का सिलेबस होता है वह 20 और 80 का होता है, जिसमें 20 नॉन टेक होते हैं और 80 टेक्निकल का पूछा जाता है। तो यहाँ पर हम टेक्निकल को डिस्कस करने वाले हैं। बाकी अगर आपको नॉन टेक का चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पर लिंक दे दी है पेपर की, वहाँ जाकर उसे आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए हम चलते हैं, हमारे टेक्निकल को हम यहाँ पर ज़्यादा फोकस करने वाले हैं। तो चलिए हम, हम जो टेक्निकल के क्वेश्चन है उस पर फोकस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये आ चुका है, आपको क्लियर दिख भी रहा होगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है क्वेश्चन हमारा पहला। क्या है क्वेश्चन, ध्यान से देख लीजिए। यहाँ क्वेश्चन में पूछा गया है, इक्कीसवां क्वेश्चन है और क्या बोल रहा है, एक ड्रिल किए गए छिद्र के थ्रेडिंग का कार्य क्या कहलाता है। तो फ्रेंड्स, ड्रिल होल है और उसमें आपने थ्रेडिंग कर दिया है, तो किसके सहायता से होगी थ्रेड? तो टेप के सहायता से, इंटरनल है ना, क्योंकि ड्रिल होल इंटरनल करना है। तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा, वो होगा टेपिंग। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, टेपिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है 22, क्या है, एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आकार M twelve into one point seven five, जो कि इसकी पिच एक टेप ड्रिल छिद्र के आकार का होता है, मतलब यहाँ पर टेप साइड ड्रिल का आपको ज्ञात करना है। फ्रेंड्स, आपको एक ऊपर एक स्लाइड दिख रही है, यहाँ पर ध्यान से देखिए, इस स्लाइड में आपको राइट आंसर पूरा यहाँ पर कैलकुलेशन करके बताया गया और जो राइट आंसर आया है वो है ऑप्शन बी, जो कि आप यहाँ पर देख रहे हैं 9.86 एम किस प्रकार से आया आप इस स्लाइड में देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो भी देख लेते हैं। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा 23। क्या है क्वेश्चन, देख लीजिए फ्रेंड इस क्वेश्चन को। हैंड टेपिंग के लिए प्रयुक्त टेपों की सामान्य संख्या कितनी होती है, कितने साइज के टेप होते हैं? तो तीन प्रकार के टेप होते हैं, ठीक है, हैंड टेपिंग के टेप सेट में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो भी देख लेते हैं। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। बाहरी थ्रेड काटने के लिए प्रयुक्त एक औजार कहलाता है। तो बाहरी थ्रेड किस औजार की सहायता से आप काटते हैं, तो वो है डाई, और इंटरनल की बात करेंगे तो वो उसमें आएगा टेप। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डाई, क्योंकि एक्सटर्नल का पूछा गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन क्या है वो देख लेते हैं। यहाँ जो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी करेंगे हम, ज़्यादा समय नहीं लेंगे, आपको केवल और केवल क्वेश्चन को ध्यान से देखना है। क्या लिखा है, ये लिखा है पाँच, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन में, खुले धूल प्रकार के अवघर्षक के साथ भाग की सटीक पिसाई की प्रक्रिया कहलाती है। फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर होगा, काफ़ी लोग बताएंगे सही, बफिंग यहाँ पर राइट आंसर है। मैं आपको दो तीन सेकंड देता हूँ, उसमें आप अपना राइट आंसर बताइएगा और आप देख सकते हैं यहाँ पर बफिंग करेक्ट आंसर था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था फ्रेंड्स, जो भी मैं आंसर बताऊंगा उस समय की जो फाइनल आंसर की आई थी उसके आधार पर ही यहाँ पर बता रहा हूँ। अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई क्वेश्चन गलत है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा, मैं सभी के कमेंट वहां पर पढ़ता हूं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स, क्या लिखा है, निम्न में से किसका प्रयोग किसी भाग के सिरे के समानांतर रेखा खींचने के लिए किया जाता है? तो बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है। यहाँ पर जितने भी लोग ऑप्शन डी बता रहे हैं हार्मोप्रोडाइट कैलिपर, वो बिल्कुल करेक्ट है, राइट आंसर है हार्मोफ्रोडाइट कैलिपर। इसके दूसरे अलग नाम कौन से, एक है ऑडलेक कैलिपर और एक है जेनी कैलिपर, हमेशा ध्यान रखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन, क्या है ये क्वेश्चन देख लेते हैं हम। यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिलर गेज का प्रयोग खालिस्तान के लिए किया जाता है। फ्रेंड्स हमने क्या पढ़ा है, फिलर गेज का प्रयोग दो मैचिंग पार्ट के बीच की सतह को चेक करने के लिए किया जाता है। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप ध्यान से देखेंगे ऑप्शनों में तो कहीं पर भी ये ऑप्शन नहीं दिया गया है। तो जो ऑप्शन बन रहा है राइट आंसर वो बन रहा है ऑप्शन डी। देखिए फ्रेंड ऑप्शन के अनुसार ही हमें यहाँ पर आंसर देना पड़ता है। तो सपाट सतह की जांच करने के लिए फिलर गेज का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन है, ध्यान से देखें इस क्वेश्चन को क्या बोल रहा है, प्लग गेज का प्रयोग होता है। अब यहाँ पर कई लोग चकमक आ जाएंगे, जो कि अभी आप बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है ये चार ऑप्शनों के अनुसार। तो कई लोग मुझे कहेंगे कि सर यहाँ पर ऑप्शन बी राइट आंसर है, कार के टुकड़े के छिद्र को व्यास मापने के लिए हम करते हैं प्लग गेज का प्रयोग। तो आप लोग सही बता रहे हैं कि कार के टुकड़े का छिद्र का तो व्यास आप मापेंगे, लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं यहाँ पर क्या लिखा है, प्लग गेज। और गेज का प्रयोग क्या करता है, तो गेज चेकिंग टूल है, ना कि मेजरिंग टूल। तो यहाँ जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका वो होगा ऑप्शन सी, क्योंकि अगर आप देखेंगे ध्यान से तो यहाँ पर क्या लिखा है, कार टुकड़े के छिद्र का व्यास जांचने के लिए। तो यहाँ पर ये यहाँ पर घुमा दिया है क्वेश्चन। तो यहाँ पर जो गेज होता है वो चेकिंग टूल है, ना कि मेजरिंग टूल है। तो यहाँ जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट है, ये गलत आंसर है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन क्या है वो देख लेते हैं। ये रहा आपके सामने ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन, क्या लिखा है, किसी आरेख पर सतह असमतलता यानी सरफेस रफनेस इस संकेत के प्रदर्शित की जाती है। कुल मिला के क्वेश्चन ये बोल रहा है कि सतह असमतलता यानी सफने सरफेस रफनेस किसके द्वारा प्रदर्शित की जाती है। यहाँ पर चार ऑप्शन आपके सामने, राइट आंसर जो है वो है ऑप्शन ए यानी त्रिकोण के द्वारा। यहाँ राइट आंसर है ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए हम तीसवा क्वेश्चन क्या है वो ध्यान से देखें आप फ्रेंड्स।
यहाँ पर लिखा है तीसवें क्वेश्चन में साफ्ट बनाए गए फिनिश के व्यास की जांच की जा सकती है। फ्रेंड्स एक साफ्ट है उसके फिनिश के व्यास की जांच करना है। अब बताइए फ्रेंड्स यहाँ ऑप्शन के अनुसार अगर आप आंसर देंगे तो यहाँ पर करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा माइक्रोमीटर स्क्रू गेज के साथ, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो कॉम्बिनेशन के सेट के साथ हम व्यास नहीं माप सकते, ऊंचाई गेज भी यहाँ पर नहीं लग रहा करेक्ट और स्लिप गेज भी यहाँ पर करेक्ट आंसर हमें नहीं लग रहा, लेकिन माइक्रोमीटर स्क्रू गेज के साथ ये राइट आंसर होगा, यहाँ पर करेक्ट होगा इस तीसरे क्वेश्चन का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है थर्टी वन, थर्टी वन क्वेश्चन क्या है, ये रहा। मैट्रिक प्रणाली में वर्नियर कैलिपर की न्यूनतम गणना क्या होती है? बहुत ही सरल क्वेश्चन है, राइट आंसर होगा ऑप्शन जी 0.02 mm। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो भी देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा थर्टी टू, निम्न में से कौन एक कोण मापी यंत्र नहीं है? फ्रेंड्स है और नहीं है में बड़ा अंतर होता है, यहाँ पर बोला है नहीं है। तो देखिए साइन बार के द्वारा आप एंगल कोण मापते हैं, ठीक है फ्रेंड, टेपर कोण मापते हैं, बेबल प्रोटेक्टर के द्वारा भी मापते हैं और एंगल गेज के, लेकिन जो कोण प्लेट होती है वो हमारी सपोर्टिंग टूल है। यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा 33, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है। तो क्या लिखा है, एक साइज आपको दिया गया है जिसकी अपर लिमिट और लोअर लिमिट दोनों दी गई है। साइज बेसिक क्या है 18.3, यहाँ पर आपको प्लस अपर लिमिट में 0.0 है और लोअर लिमिट में माइनस 0.1 दिया है। और क्या पूछा है कि रूप में एक आयाम व्यक्त कर, कर रहा है, इसका संदर्भ क्या है, मतलब ये किस प्रकार का टॉलरेंस इसमें बन रहा है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप ध्यान से क्वेश्चन को देखेंगे तो यहाँ पर बेसिक साइज आपका क्या दिया है 18.3, ठीक है फ्रेंड, ये है आपका बेसिक साइज और इसमें अपर लिमिट में 0.0 लिखा है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर अपर लिमिट कुछ भी नहीं दी गई है आपको, लेकिन अगर आप लोअर लिमिट में आएंगे, जैसा कि आपको यहाँ पर बताया गया है माइनस जीरो पॉइंट वन, तो इसका मतलब क्या है कि एक ही तरफ आपको टॉलरेंस है, क्योंकि एक तरफ को आप तो कुछ नहीं दिया गया, लेकिन यहाँ पर आपको दिया गया है। तो अगर एक तरफ दिया जाता है तो उसे ऑप्शन ए यूनिलेटरल टॉलरेंस कहलाता है, अगर दोनों तरफ दिया जाता है बेसिक साइज के तो उसे बायलेटरल टॉलरेंस कहते हैं। राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर, ऑप्शन ए यूनिलेटरल टॉलरेंस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है ये भी देख लेते हैं फ्रेंड्स। ये जो क्वेश्चन है वो बहुत ही यहाँ पर विवादास्पद क्वेश्चन है 34 क्या है मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। एक माइक्रोमीटर की शून्य त्रुटि प्लस 0.01 mm है, मतलब एक माइक्रोन के बराबर है, और साइज क्या दिया है 0.175 mm की माप करने के लिए माइक्रोमीटर का पठन क्या होगा। अब यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर इन्होंने मिस्टेक की, देख सकते हैं आप, अगर ऑप्शन सभी में देखेंगे तो जीरो के बाद पॉइंट सेवन है, पॉइंट सेवन है, पॉइंट सेवन है, पॉइंट सेवन है, लेकिन यहाँ पर वन है। तो यहाँ पर जो ये एक्चुअल रीडिंग जो थी वो इस प्रकार थी 0.715, ये थी एक्चुअल रीडिंग, इन्होंने गलत मिसप्रिंट कर दिया था। अब आपसे क्या पूछा है कि एक माइक्रोमीटर में शून्य त्रुटि ये दी गई है, हैं, और जो आपको एम एम में जो साइज जो संदर्भ किया गया है वो ये दिखाया है, माइक्रोमीटर के पठन जो एक्चुअल रीडिंग वो ये दी गई है। अब आपको बताना है कि इसका राइट आंसर है, जो सारी त्रुटि को घटा बढ़ा के जो राइट आंसर आएगा वो क्या आएगा ये बताना था आपको। फ्रेंड्स अगर मेरे अनुसार मैं बताऊं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, चूंकि आपको ये जो प्लस में दी गई है यहाँ पर प्लस लगा के दिया गया है, और फ्रेंड्स अगर आप ध्यान से सुनेंगे मेरी बातों को कि हमने ये पढ़ा है कि अगर प्लस दिया है तो जो एक्चुअल रीडिंग दी गई है उसमें से हमें घटाना है, तो अगर आप इसमें से अगर इसको घटाएंगे 0.01 को, जो आपको रीडिंग प्राप्त होगी वो होगी ऑप्शन बी, यानी 0.714। अब कई लोग मुझे यहाँ पर बताएंगे कि सर इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, पर मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स अगर हम मेरे अनुसार अगर मैं देखूँ तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, क्योंकि यहाँ पर प्लस दिया हुआ है। अगर प्लस नहीं दिया होता है तो हम मान सकते थे कि अगर शून्य त्रुटि है तो हम इसे डायरेक्ट जोड़ देते, लेकिन जो राइट आंसर दिया है मेरे अनुसार वो मैं मान रहा हूँ ऑप्शन बी। अब आपको क्या लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, टेपर रिंग गेज का प्रयोग किसके लिए, इसके लिए किया जाता है ये बताना है आपको। यहाँ पर 35 क्वेश्चन ये दिया है आपको। तो बताइए फ्रेंड्स टेपर रिंग गेज का प्रयोग क्या किया जाता है? तो टेपर और रिंग गेज है तो बाहरी टेपर की जांच करेगा। राइट आंसर ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट है, बाहरी टेपर की जांच करने के लिए हम टेपर रिंग गेज का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड 36, क्या है? मोस्ट टेपर को अक्षर एम टी द्वारा इंगित किया जाता है, यह खालिस्तान तक उपलब्ध होता है। तो फ्रेंड्स अगर आप ऑप्शन के अनुसार बात करेंगे तो यहाँ जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, क्योंकि एम टी ज़ीरो से लेकर एम टी सेवन तक हमारे यहाँ पर माप होते हैं और ये कुल आठ नंबरों में मिलते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अगर फ्रेंड्स आपको इस पेपर को डाउनलोड करना है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दी गई है, वहां जाकर इसे आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे आपको लिंक मिल जाएगी, बहुत ही आसान तरीके से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है वो भी देख लेते हैं। थर्टी सेवन क्वेश्चन है हमारा, ये रहा आपके सामने thirty seven question. S W G का प्रयोग इसकी माप के लिए किया जाता है। एस डब्ल्यू जी का फुल फॉर्म क्या होता है, कई लोग से इसे मैं पूछ रहा हूँ आप लोगों से ही, तो आप लोग कहेंगे सर स्टैंडर्ड वायर गेज। तो जब वायर गेज की बात चली तो वायर गेज का हम प्रयोग करते हैं तार की मोटाई और शीट की मोटाई मापने के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँ जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, पत्थर की मोटाई। पत्थर यानी होती है हमारी शीट, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। थर्टी एट क्वेश्चन क्या है, अड़तीसवां क्वेश्चन, वह गुण जिसके द्वारा धातु को तार के रूप में बिना असफल हुए बनाया जाता है कहलाता है। तो फ्रेंड तार के रूप में बनाने की क्रिया जो हमारी कहलाती है वो होती है डक्टिलिटी, और डक्टिलिटी को हिंदी में बोलते हैं नम्यता। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, धातु को पत्थर में बदलने, पत्थर का भी पहले ही बता दिया था, पत्थर यानी शीट में बदलने का गुण क्या कहलाता है? तो बताइए फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो आप कहेंगे सर इसे इंग्लिश में मेलेबिलिटी कहते हैं, तो यहाँ हिंदी में लिखा है तो क्या होगा? आघात वर्धनीयता। यहाँ पर ऑप्शन डी इज करेक्ट है हमारे 39 क्वेश्चन के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो भी देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है 40 क्वेश्चन, ये रहा, क्या लिखा है? ऑक्सीजन सिलेंडर रेगुलेटर में किस प्रकार की थ्रेड होती है? तो बताइए यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? तो आप कहेंगे सर राइट हैंड थ्रेड होगी, लेकिन हिंदी में लिखा है तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? दायां हाथ, यानी राइट हैंड थ्रेड होती है ऑक्सीजन में और एसिटिलीन में बाएं हाथ की, यानी लेफ्ट हैंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। यहाँ पर 41 क्वेश्चन काफ़ी जल्दी जल्दी बता रहा हूँ ताकि मैं आपका ज़्यादा समय नहीं ले सकूँ, आपको जल्द ही कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करने की कोशिश मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो ऐसी वीडियो हमारे चैनल पर आती रहती है और पार्ट टू भी कल आएगा आपका जल्द ही, तो उसके लिए भी आप बने रहें, क्योंकि अगर मैं पार्ट वन में बताऊँगा तो काफ़ी लंबी वीडियो यहाँ पर हो जाएगी। तो यहाँ पर हमारा जो 41 क्वेश्चन है, सेंटर ड्रिल का दूसरा नाम क्या है? तो बताइए फ्रेंड्स यहाँ सेंटर ड्रिल का दूसरा नाम क्या होगा? तो यहाँ जो सेंटर ड्रिल का दूसरा नाम है वो है option C continuous drill bit. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। यहाँ पर 42 क्वेश्चन हमारे सामने है, क्या लिखा है ये देख लेते हैं। निम्न में से कौन लोह धातु है? यहाँ पर लोह धातु कौन सी ये बताना है। तो यहाँ पर फेरस मेटल आपसे पूछा गया, तो यहाँ पर आप बताएं कास्ट लोहा, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है कास्ट लोहा। बाकी ये जितने भी तीन ऑप्शन है ये नॉन फेरस धातु है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ दें। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है 43, यहाँ पर पूछा है गैस वेल्डिंग के लिए अपेक्षित ऑक्सीजन और एसिटिलीन का अनुपात क्या होता है? तो बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो सकता है? आपने सही समझा, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट है, एक अनुपात एक में होता है। यहाँ पर राइट आंसर है 43 क्वेश्चन का एक अनुपात एक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो देख लेते हैं। फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, ये रहा आपके सामने, ध्यान से देखें हर क्वेश्चन को। किस तरह का बोल्ट ज़्यादातर इस्तेमाल होता है? तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं ज़्यादातर इस्तेमाल जो बोल्ट किया जाता है वो है ऑप्शन सी हेक्सागोनल बोल्ट का प्रयोग हम ज़्यादातर करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए राइट आंसर है हमारा ऑप्शन सी। अगर अगला क्वेश्चन की बात कर लें, 45 क्वेश्चन है, किस तरह का बोल्ट आयताकार स्लॉट में फिट होता है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर आया था उस समय की आंसर की मैं चौकोर बोल्ट यानी स्क्वायर बोल्ट बताता, पर मैं बताना चाहूँगा ये आंसर गलत है, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आपने देखा होगा मशीन बोल्ट में जो आयताकार स्लॉट होते हैं उसमें टी बोल्ट फिट किया जाता है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर था वो था टी बोल्ट, उस समय ऑब्जेक्शन उठाया था और टी बोल्ट यहाँ पर राइट आंसर आ गया था फाइनल आंसर की में। चलिए ना राइट आंसर था ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें क्या है, ध्यान से देखें 46 क्वेश्चन, कौन सा फास्टनर अर्धस्थायी है? अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर दिया है निराही दिया है, लेकिन क्या हो रहा है यहाँ पर रिविटिंग भी है।
ऑप्शन बी में आप ध्यान से देखेंगे तो रिविटिंग, और हमने यही पढ़ा है कि अर्धस्थायी जोड़ रिविटिंग होता है, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर निराई का मतलब वीडिंग होता है। क्या होता है? Weeding, V double E D I N G, weeding यहाँ पर लिखा है। अगर आप इसका इंग्लिश वर्जन देखेंगे जब आप पेपर को डाउनलोड करेंगे तो वीडिंग लिखा है, ना कि वेल्डिंग लिखा है। पर मैं आपको बताना चाहूँगा हमारे अनुसार तो रिविटिंग होगा यहाँ पर राइट आंसर। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर कई लोगों ने ऑब्जेक्शन भी किया था, तो यहाँ पर राइट आंसर रिविटिंग माना गया था, क्योंकि अर्धस्थायी आपने भी पढ़ा होगा बुक में रिविटिंग कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, फोर्टी सेवन्थ क्वेश्चन ये रहा हमारे सामने। इलेक्ट्रोड पर परत चढ़ाने की लिए प्रयुक्त पदार्थ कहलाता है। तो बड़ा ही सरल क्वेश्चन था, right answer option D flux कहलाता है, क्योंकि फ्लक्स की कोटिंग होती है इलेक्ट्रोड के ऊपर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें तो 48 क्वेश्चन है, गैस सिलेंडरों में एसिटिलीन संचित होती है। तो यहाँ पर मैंने बहुत पहले भी आपको ये क्वेश्चन करा चुका हूँ, हमारे जो टेस्ट होते हैं उसमें करवा कई बार मैं क्वेश्चन करा चुका हूँ। राइट आंसर बताएं मुझे क्या हो सकता है। जितने भी लोग ऑप्शन बी बता रहे हैं द्रव रूप में, डिजॉल्व रूप में, बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन बी। फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन है हमारा, ये रहा आपके सामने, क्या लिखा है, जिग्स और फिक्सचर का उद्देश्य क्या है। तो यहाँ पर उत्पादन दर बढ़ाना, आपस में परिवर्तनशील निर्माण सुलभ कराना, मशीनिंग सटीकता बढ़ाना या उपरोक्त तो सभी। तो अगर मैंने आपको पहले भी कई बार वीडियो में बता चुका हूँ, अगर ऑप्शन में उपरोक्त सभी है तो 99.9% चांस बन जाते हैं कि राइट आंसर ऑप्शन डी ही होगा। तो यहाँ पे भी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है, उपरोक्त सभी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 50 क्वेश्चन है। ध्यान से देखें इस क्वेश्चन क्या लिखा है, निम्न में से कौन सी पद्धति जनरेटिंग प्रक्रिया द्वारा गियर बनाती है। तो यहाँ जो राइट आंसर माना गया है वो है होबलिंग प्रक्रिया है हमारी, जो गियर बनाती है जनरेटिंग प्रक्रिया द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, क्या लिखा है 51 क्वेश्चन में लिखा है ट्रिमिंग प्रक्रिया इससे संबंध है। तो जो ट्रिमिंग प्रक्रिया का संबंध है वो प्रेस कार्य से है। यहाँ जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, प्रेस कार्य। अगला क्वेश्चन क्या है 52, यहाँ पर 52 क्वेश्चन पूछा है, प्रेस कार्य में खाली भाग का आकार इसके आकार पर निर्भर करता है। तो यहाँ पर राइट आंसर पंच और डाई नहीं है, केवल और केवल ऑप्शन बी डाई यहाँ पर करेक्ट आंसर है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो भी देख लेते हैं। यहाँ पर 53 क्वेश्चन पूछा गया है, वह विशेषता जिससे एक पदार्थ दूसरे को काट सकता है कहलाता है उसका सापेक्षिक। तो बड़ा ही सरल क्वेश्चन है, कई बार मैं करा चुका हूं कि यहाँ पर राइट आंसर कठोरता यानी हार्डनेस होगी। जो हार्ड पदार्थ होगा जो तो वो मुलायम पदार्थ पर अपनी छाप छोड़ देगा, काट छोड़ देगा, खरोंच पैदा कर देगा। राइट आंसर है ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो देख लेते हैं ध्यान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है forty sorry fifty four question है, धातु कटाई के लिए छेनी कठोर की जाती है। अब आप लोग बताएंगे कि सर यहाँ पर राइट आंसर होगा कटाई सिरे पर पर मैं आपको बताना चाहूँगा ये क्वेश्चन गलत है। देखिए फ्रेंड्स, हार्ड की जाती है, यहाँ पर क्या क्या कठोर की जाती है। अगर आप इसके इंग्लिश वर्जन में देखेंगे तो लिखा है हार्ड की जाती है। तो मेरे अनुसार जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, पूरे सिरे पर। लेकिन अगर हार्ड और टेम्पर्ड की बात आ जाती है तो यहाँ पर केवल और केवल कटाई सिरे पर की जाती है, हार्ड और टेम्पर्ड दोनों। लेकिन यहाँ पर पूछा गया केवल और केवल हार्ड की जाती है तो पूरे भाग को ही हार्ड किया जाता है, और हार्ड और टेम्पर्ड की बात आएगी तब आएगी कटाई सिरे पर। तो यहाँ जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 55, क्या बोला है, एक मानव घुमाव ड्रिल का कटाई सिरा कहलाता है। तो बताइए फ्रेंड्स क्या हो सकता है यहाँ पर राइट आंसर। यहाँ जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए फ्लूट्स। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो भी ध्यान से देख लें आप। 56 क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक मानक भूमि ड्रिल का पॉइंट एंगल यानी जो नॉर्मल साइज होता है ड्रिल का वो कितना होता है, कितना एंगल बनाता है, तो 118 जिग होते हैं नॉर्मल पर्पस के लिए। तो सभी को पता था इस राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो भी देख लेते हैं। 57 क्वेश्चन है, पूछा गया एक रीमर का प्रयोग सही करने के लिए किया जाता है, तो क्या करता है, एक रीमर का प्रयोग क्या किस लिए किया जाता है। तो यहाँ करेक्ट आंसर जितने भी लोग मुझे बता रहे हैं ऑप्शन डी वो बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। क्या है, ड्रिल किए छिद्र का फिनिश और आकार को बढ़ाने के लिए हम रीमर का प्रयोग करते हैं। यहाँ करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, ड्रिल किए गए छिद्र का फिनिश और आकार को बनाने के लिए हम रीमर का प्रयोग करते हैं। फॉर 58 क्वेश्चन क्या है वो भी ध्यान से देख लें आप लोग। पिसाई पहिए के कटाई कार्य में सुधार करने की प्रक्रिया, यानी पिसाई पहिए का मतलब क्या है, ग्राइंडिंग व्हील के कटाई में सुधार करने के लिए ब्लंट हो गया है हमारा ग्राइंडिंग व्हील, तो आप क्या करेंगे, वहां पर आप क्या करेंगे, ड्रेसिंग टूल द्वारा ड्रेसिंग कार्य। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो भी देख लेते हैं। फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन है, ये रहा आपके सामने। एक घुमाव ड्रिल अपने शाख पदार्थ और खालिस्तान से निर्दिष्ट यानी स्पेसिफाइड किया जाता है। तो बताइए फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा। जितने भी लोग मुझे बता रहे हैं उसका व्यास बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर डायमीटर के द्वारा यहाँ पर किया जाता है पदार्थ, उसके बाद उसके व्यास और उसकी लंबाई लेंथ के द्वारा यहाँ पर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, उसके बाद आपको पार्ट टू में मिलेंगे आगे के क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन और आगे आखिरी क्वेश्चन इस वीडियो को देख लीजिए आप। एक पोर्टेबल ड्रिलिंग मशीन इससे निर्दिष्ट होती है। तो फ्रेंड्स अगर पोर्टेबल ड्रिलिंग की बात कर लें, ड्रिल का वह अधिकतम साइज जिसे वह पकड़ लेती है वही उसकी स्पेसिफाइड कहलाती है। यहाँ जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। फ्रेंड्स यहाँ पर वीडियो समाप्त होती है, अगली वीडियो आपको कल प्रोवाइड की जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें। चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब का बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लें। फ्रेंड्स ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है पेपर, आपको मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी है, जाकर इसे आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for.